पिग्ना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा असुर महानायक, हमारे गुप्तचर ने सूस्ता दी है कि एक नहीं, तीन रथ हमरपुर की ओर बढ़ रहे हैं मात्र तीन रथ? हाँ महामंत्री कुटिलाक्ष, मात्र तीन रथ किन्तु प्रतेकरत, एक संपूर्ण नगर के समान विशाल काए है अनेको सैनिकों के सैनिदल से सुसजित है मैं स्वयम उनकी असाधारन विशालता का साक्षी बना हूँ अनेको सैनिक अवश्य ही देवता उनके साथ सैनिक बन कर आ रहे होंगे नहीं नहीं तो अवश्य त्री देवों ने उसका सैयोगी बनना सुईकार किया होगा त्री देवों और देवताओं को नहीं वो सेना असंग के नारी युद्धाओं की है महाना एक महारी तुम्हारी सबा में तुम्हारी उपस्तिती में हैसा ठास करने का तुसास कैसे कर रहे हैं ये इसका कठो और ढ़न दो नारी शक्ती एक नारी की नित्र तुम्में अनेको नारी युधाओं की सिना आकर्मन कर रही है इसमें परिहास और अठाहस का क्या कारण है कोई समझाएगा मुझे शमा करें असुर महानायक परंतु ये परिहास नहीं तो और क्या है एक नारी अनेको ब्रहमांडों की अधिपती महांतम असुर महानायक बंडसुर जी को चुनोती देने का तुस्साहस कर रही है और वो भी नारी युधाओं की दुर्बल सेना के साथ असमानता के इस युद में शती हमारी नहीं उनकी ही होगी हाँ पिताश्री हमें कोई शती नहीं पहुचेगी जैसे शुम्ब निशुम्ब को कोई शती नहीं पहुची और जैसे महिशा सुर्भी आहत नहीं हुए नारी कोई शक्ती हीन समझने की मुर्कता मत करो शक्ती की स्रोत है वो अपार शक्ती जागरत कर सकती है और यहां जिसका आगमन हो रहा है वो कोई साधारन नहीं अब इतु असुर गुरु शुक्राचार्य की अनुसार स्वयम देवी पराशक्ती की रूप माता ललिता है इतु असुर महानायक जिसका नाम ही ललिता हो वो तो कौमली होगी क्योंकि सत्य यही है यह था नाम तथा गुरु हाँ हाँ इतने भयानक संकीतों को उत्पन करने वाली अपने नाम की अनुरूप गुमल तो कदापी नहीं है परंतु असुर महानायक यह भी तो हो सकता है कि यह मातर उसकी एक माया हो मुझे कदापी यह विश्वास नहीं है कि एक नारी प्रिकट होते ही इतनी विशाल कायसे न उत्पन कर दे समस्त ब्रह्मांडों में आप सरवादिक शक्ती संपन है महांतम है आप जिसने आपको चुनोती देने का दुस्सा हस किया है उसके लिए यही उचित दंडोंगा कि आप अपने सबसे दुर्बल असुर से उसे पराजित करवाएं असुर महानायक द्वारा कभी-कभी अपने महामंत्रियों और सभासदों का उचित सुजाव स्विकार करना इतना तो चलता है तो फिर किसे भेजे हम असुर ब्रहताओ दुर्मत और कुरंद वो मुर्क मज़े विश्वास नहीं कि वो ये कारे कर सकेंगे हाँ विश्वक्र, वो मुर्क तो हैं परंदु समर्थ भी और वैसे भी उन्ने एक नारी और उसकी सेना से ही तो सामना करना है धुर्मत और करंद शुर्मत और करंद अन्या result अरे, हटो यहां से, तुमसे पूर्व, यहां मैं आया था, इसलिए भीतर भी मैं जाओंगा लेकिन तुमसे टकरा कर, तुमसे पूर्व मैं निचे गिरा था, तो मैं जाओंगा रहा प्रथम गिरे तुम होगे, किन्तु अधिक निद्रा किसने ली है, मैंने, और अधिक खराटे भी तो मैंने ली है, चालिस खराटे अधिक खराटे प्रणाम असुर महानायक इन दोनों महामूर्खों को भेज कर, कहीं हम अपना अपमान तो नहीं करा रहे हैं मेरा हाथ मेरा हाथ काँ गया कहा था न मैंने, मूर्ख हैं परंतु समर्थ भी कितनी देवरगती और शक्ती से अपने शत्रु का आखेट करते हैं ये देखिए महानायक जाओ तुम दोनों अरामरपुर की और बढ़ते हुए रथो को रूखो ये कारे तो मैं ही करूँगा असुर महानायक का प्रमुख सेवक जो बनना है मुझे नहीं, ये कारें मही करूँगा मैं क्यों बनू उनकी दूसे में महान नहीं मैं करूँगा यह तो यहां से जाही नहीं रहे कदाचे थमें दूसरे युद्धा को बेचना पड़ेगा असुर्बानायक जो आपके आदेश का पालन करने में समर्थ हो नहीं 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 हम ही जाएंगे यह महानकार हम ही जाएंगे मंतरी कुटि लाक्ष आपस में उलजखरी अपना कार्याना बोल जाए इसे सुनिश्चित करने आप पे जाएंगे साथ जैसी आपकी आज्या महानायक इन रतों पर तो मातर नारी ही आरुण है ये कार मुझे सौब दें नाई इन नारियों का संहार तो मेरे ही पुशन हाथ से शोबा देगा नहीं मैं जाओंगा मैं जाओंगा नहीं मैं जाओंगा नहीं मैं जाओंगा अनाज मुझे ही जाकर असुर महानायक पंडेस्वर जी को यहां बुलाना होगा नहीं नहीं उन्हें बुलाने के क्या हो शकता है हम दोनों आपस में कृड़ा से निलने ले लेंगे ले लेंगे ना? हाँ, ले लेंगे और कृड़ा में जो विजाई होगा वही आगे जाएगा देखो, इस पत्थर का सपाड भाग चित और ये खुदरा भाग पट देखो, पत्थर उचाला बोलो, जीतिया पट, बोलो पट, पट पट, पट पट आगिया अब मैं जाओंगा मैं जाओंगा दुर मत जाएगा, नारी सेना को समाप्द करके आएगा मैं जाओंगा मैं जाओंगा का तलिक भी आभास नहीं जो उसने अपने सबसे दुर्बल युद्धा को उसे युद्ध के लिए भेज दिया बंडा सुर बहुत चतुर है भाईया इसे भेजने के पीछे भी उसका कोई ना कोई युद्धेश अवश्य होगा आज मैं और मेरे अस्त्र इनके रक्त से त्रिप्त हो जाएंगे तुम जो भी हो मूर्ता मत करो हट जाओ मेरे मार्ट से अनिथा मेरे रक्त के टले कुचल जाओगे नारी हो नारी के समान व्यवहार करो मैं एक अउसर देता हूँ युद्ध की कामना त्याब कर यहां से लोड़ जाओ अन्य था मैंने अपना कार प्रारंब किया तो तुम सभी रथों पर कोई जीवित शेष नहीं बचेगा रुखिये देवी दंडी ना था अब सेना पती अभी आपको बार करने की कोई आवश्यक्ता नहीं सर प्रथम आप अन्य देवियों को उनके शौरे का परिचे देने देजे देवी संपत करी देवी संपत करी प्रणाम माता विचेग भव तरुम प्रखेशट मेंन भव फिश्वदी नंदिनद खमेर इने विष्वदी मोगे नंदन नोचे वीवर्यगं यसे भोगे नुद्यक्य नवाजे निविश्म यनाव इंच्पुरोदे सब्सक्रब की धेशिती संगतु तुम्धी नी धूरिस्ते जय जय हे मही शातो नमर्ते नी रम्यक परते नी रम्यक परते क्या ये दुर्माद इस छोटी सी गटार से उस नारी योद्धा उस देवी का सामना करेगा कटार हो अत्वा खड़क इनके साथ युद्ध करने में तो अद्बुत कुशलता है दुर्मत की इस युद्ध को शेश होने में अधिक समय नहीं लगेगा यह असोर इतना सहच क्यों है जैसे उसे कोई भरीना हो इन बाड़ों को तुम मैं बड़ी सरहलता से नश्ट कर दूंगा अधिक सरो शेश होने मंसुखे जय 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 हे मही चासुर भर्थे एरम्यत भर्थे निशेयरत दूंगे दुश्ट असर मेरे इस बांड का सामना अब नहीं कर सकोगे तुम करींगे के महीं अधिक आञित अधिक स्राशिय अधिक कiell ऐपे लिएव मिलाँ अधिक यह ही किफीर गांब का परिचे तो तुम्हें हो ही गया होगा देवी इसके पहले कि तुम कुछ भी करो मेरा ये खड़क अपना कार्य कर चुका होगा इसलिए अपने बचाव में कुछ भी करने का प्रयत्न ना करना असंभव ये कैसा चल किया इसने जिसे माता संपत करी रुखने पर बाद्य हो गई देव से नापति कुमार कार्तिके ये असुर है असुर युद के नियमों का पालन करना इनकी प्रवर्ती नहीं ये तो चल स्वरूप पीछे से आक्रमन करते हैं सदेव चल को अपना बल बनाने में महारत प्राप थे हम ब्रादाओं को शत्रू का संहार करना एक मादर लक्षा है जिसके हे तू शत्रू के वार के प्रकार की चिंता किये बिना बस वार करते हैं हम अधोर इन दूर्मजी ने नियमों की सिमाओं को लांग कर इन देवियों को सिमाओं में बाद दिया सावधान देवी मैंने कहा था ना मेरी गती ही मेरा परीचे है उसे चुनाती ना दीजिये दूर्मत का खड़क है ये इसके प्रहार को रोकना इतना सरल नहीं अब गती नहीं दूर्गती बनेगी तुम्हारा परेचे असंबाव ब्राता दुर्मत का प्रहार व्यर्थकर उन्हें हाथ कर रही है दिविद्धि जब अधर्म का सामना धर्म से होता है तो उसका अंत आरंब हो जाता है और अब दुर्मत के साथ भी वही हो रहा है जिस गती को तुम अपना परेचे अपनी विशेशता कहते हैं वो हम नारियों की शक्ति का एक साधारन गोंड है दोश्य तुछ नारी यह तुम नहीं तुम्हारा एंकार बोल रहा है जिसे मैं अभी अपने प्रहार से नश्ट कर दूंगा दोसासी असुर दंडितो तुम हो गया इतना दुस्सा हस तुम्हारा, मेरे मुकब को ख्षती पहुचाए तुमने उचेत हुआ, सर्वता उचेत हुआ उचेत हुआ नहीं, आप होगा संपत करी एक साधारण असुर सैनिक का वद्ध किया तो क्या हुआ अब जैसे मुकट को शती पहुचाई है, वैसे ही इसके मस्तक पर वार कर इसका अंत करूँगा मैं मूर्ख असुर, ये तुम्हारे मुस्कुराने का समय नहीं अपनी मृत्यू से भेग करने का समय और जिसका अस्त्र का चुनाव तुमने स्वैम किया है अब मुझ पर वार करने का आउसर नहीं दूगा मैं तुम्हें इसके मुझ पर वार कर दोड़ाने का समय और जिसका अस्त्र का इसका अस्त्र को आउसर नहीं ब्राधा तूपी इस तंब से टकराते ही हो जाता है